अब जबकि बोर्ड एग्जामिनेशन में महज कुछ दिन ही बचे हैं, साफ साफ सी आई एस ई की ओर से जो इंस्ट्रक्शन स्कूलों को दिया गया, बताया गया, क्योंकि स्कूल यही बात अपने बोर्ड स्टूडेंट को फेयरवेल के दौरान बताए और बता रहे हैं कि ICSE class tenth and ISC class twelve 2023 के सभी बोर्ड स्टूडेंट हैं, वे चैप्टर वाइज अपने सभी सब्जेक्ट के इवैल्यूएशन जो कि उनको बता दिए गए एडवांस में, सभी स्कूलों ने ऐसा किया कि चैप्टर के हिसाब से कितने क्वेश्चन और कैसे मार्किंग पूछे जाएंगे स्टूडेंट को पढ़ने होंगे, क्योंकि लिमिटेड पढ़ाई करके बोर्ड एग्जामिनेशन में मैक्सिमम मार्क्स अवार्ड करने हैं। और दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट यह बताया गया कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को अच्छी तरह से थ्रू आउट सॉल्व कर लें, यहाँ पर इफ्स एंड बट्स नहीं मिलेंगे। मतलब कि यदि आपके 2023 के बोर्ड एग्जामिनेशन है तो आप साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं तो पिछले 2021 या फिर 2020, 21 में एग्जामिनेशन नहीं हुए थे तो 2020 के पेपर बना के कहेंगे कि मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर बना लिया, ऐसा नहीं। कम से कम 2015-16 से लेकर अभी तक के सभी क्वेश्चन को बना लीजिए। यही बात ICSE क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए भी कही गई कि आप 2023 में बोर्ड एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं तो 2013, 14 से जितने भी क्वेश्चन कम से कम मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है, हिस्ट्री, civics है, ज्योग्राफी है, टोपोग्राफी है, इन सबको अच्छी तरह से सॉल्व कर लें। कम से कम पिछले 8 साल के क्वेश्चनों को सॉल्व किया जाना चाहिए, उनके किसी तरह के एरर नहीं बच जाए और स्टूडेंट जो बोर्ड एग्जामिनेशन में भाग ले रहे हैं कम से कम परफेक्टनेस की ओर जा सके। बहुत सारे स्टूडेंट पूछेंगे कि मैं इस तरह के वीडियो बना के आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन के दौरान या बोर्ड एग्जामिनेशन के बाद जब आपको अपनी गलती महसूस होगी तो उससे पहले इन तमाम पॉइंट्स को, जिसको मैंने बहुत सारे सेमिनार में, बहुत सारे पॉइंट वाइज डिस्प्ले में या बहुत सारे पावर पॉइंट में, बहुत सारे फेयरवेल प्रोग्राम में इंटरेक्शन होते हैं टीचरों के साथ, तो उन सब से पता करने के बाद आपके साथ शेयर किया है, क्योंकि इनसे आपके मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करने की क्षमता बढ़ती है, स्टूडेंट की एफिशिएंसी बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बढ़ती है। और इन सब से बढ़कर स्टूडेंट है जो कि बोर्ड एग्जामिनेशन में लिमिटेड टाइम पीरियड में किस तरह से अपने बेस्ट एवर परफॉर्मेंस देते हैं वह सामने आता है। स्टूडेंट को लिमिटेड टाइम पीरियड में अपने आंसर स्क्रिप्ट यानी कि जो भी आंसर शीट मिलेंगे उसको भी फिलअप करने हैं, क्वेश्चन के आंसर देने हैं। क्वेश्चन के आंसर इस बार मल्टी डाइवर्ज होने हैं, मतलब कि 1 मार्कर क्वेश्चन है, 2 मार्कर क्वेश्चन से लेकर 20 मार्कर तक के क्वेश्चन हैं।
और स्टूडेंट के पास वेराइटी नहीं है स्कूलों के लिमिटेड समय में किस तरह से क्वेश्चन के साथ डील करना है, किस तरह से आंसर का प्रेजेंटेशन करना है और सब कुछ बातें नहीं बताई जाती हैं। तो उन दौरान स्टूडेंट आखिर क्या करे? लॉन्ग आंसर और क्वेश्चन तो आप लास्ट ईयर्स को बनाएंगे तो पता चल जाएंगे, 2 इयर्स, 3 इयर्स, 4 इयर्स, क्योंकि ये काफ़ी समय से होते आए हैं और इसमें स्टूडेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होगी। साइंस सिस्टम के स्टूडेंट है, यदि 10 इयर्स पिछले 8 से 9 साल के बना लेते हैं तो उनके अधिकतर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन बात यहाँ पर होती है कि वन मार्कर या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व किया जाए, इसके लिए भी बहुत सारी स्ट्रेटजी और जो भी मतलब कहता है ट्रिक एंड टिप्स बताए गए उसको भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो अभी के समय में इन पॉइंट्स को अच्छी तरह से डील कर ले, आजकल परसों में एक प्रिपरेशन में शामिल करके, ताकि आगे चल के कोई गलती ना हो और आपके मार्क्स ज़्यादा आए। यही मेरी कामना और आपके लिए दुआ भी है। तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर रखें।